ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class हमेशा आपके साथ। चलिए रेडी हो जाइए एयरफोन लगाकर। प्रस्तुत है Rajasthan GK की audio book. अब जानते हैं राजस्थान वन्य जीव संरक्षण के बारे में। वन्य जीवों की विविध प्रजातियों संख्या की दृष्टि से असम के बाद राजस्थान भारत का दूसरा राज्य है। वर्तमान में राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान, 26 वन्य जीव अभ्यारण्य, 33 आखेट निषेध क्षेत्र, पाँच जंतुआलय एवं सात मृगवन हैं। राष्ट्रीय उद्यान नंबर एक रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, लैंड ऑफ टाइगर, जिला सवाई माधोपुर। स्थापना वर्ष 1955, राष्ट्रीय उद्यान घोषित 1980 में। विश्व वन्य जीव कोष के सहयोग से उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में बाघ परियोजना प्रारंभ की गई। क्षेत्रफल दो सौ बयासी दशमलव जीरो पॉइंट तीन वर्ग किलोमीटर। उद्यान में रणथंभौर दुर्ग, त्रिनेत्र गणेश जी एवं जोगी महल स्थित है। उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में विश्व बैंक के सहयोग से इको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट प्रारंभ किया गया। नंबर तीन केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, पक्षियों का स्वर्ग, पूर्व नाम घना पक्षी विहार, भरतपुर जिला है इसका दोस्तों। स्थापना वर्ष 1956 में, राष्ट्रीय उद्यान घोषित उन्नीस सौ इक्यासी में। उन्नीस सौ पिचासी में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर का दर्जा दिया गया। क्षेत्रफल अट्ठाईस दशमलव सात तीन वर्ग किलोमीटर। अजान बांध से जलापूर्ति। शीतकाल में साइबेरियन सारस, white stork, Binges mallard, मेडलवल मेडबल मेडबल सावल्स सावेरल्स सावल्स टील्स टील्स पीपिटस पीपिटस एवं लैपवीर नामक पक्षी साइबेरिया, रूस व उत्तरी यूरोप से आते हैं। पाइथन पॉइंट से अजगर देखे जा सकते हैं। पाइथन पॉइंट से अजगर देखे जा सकते हैं। पक्षी विशेषज्ञ डॉक्टर सलीम अली की कर्मस्थली। नंबर तीन मुकुंदरा हिल्स दर्रा राष्ट्रीय उद्यान। नंबर तीन मुकुंद मुकुंदरा हिल्स दर्रा राष्ट्रीय उद्यान, कोटा चित्तौड़गढ़ जिला है दोस्तों। कोटा चित्तौड़गढ़ में ये उन्नीस सौ पचासी राष्ट्रीय उद्यान घोषित 2012 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित हुआ 2012 में। प्रमुख दर्शनीय स्थल गागरोनगढ़, रावठा महल, वाड वांडोली शिव मंदिर, अवलामीणी का महल, भीमचौरी एवं मंदिरगढ़ के अवशेष। क्षेत्रफल एक सौ निन्यानवे दशमलव पाँच पाँच वर्ग किलोमीटर।
गागरोनी तोते गागरोनी तोते, हीरामन तोता देखने को मिलते हैं इधर। राज्य की तीसरी बाघ परियोजना ग्यारह चार दो हज़ार तेरह में स्थापित हो गई, चालू की गई थी। महत्वपूर्ण वन्य जीव अभ्यारण्य अभ्यारण्य का नाम सरिस्का 1955, सरिस्का ए 2012, अलवर जिला है दोस्तों। उन्नीस सौ अठहत्तर उनासी में राज्य की दूसरी बाघ परियोजना प्रारंभ की गई। नीलकंठ महादेव, भर्तृ की गुफा एवं पांडुपोल इसी अभ्यारण्य में स्थित हैं। पांडुपोल। राष्ट्रीय मरु उद्यान उन्नीस सौ इक्यासी में दोस्तों, जैसलमेर बाड़मेर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य जिसमें एक सौ अस्सी वर्ष पुराने काष्ठ जीवाश्म आकल गांव जैसलमेर मिले हैं। गोडावन की शरणस्थली, गोडावन की शरणस्थली। जयसमंद उन्नीस सौ पचपन, उदयपुर जिला। जयसमंद झील के निकटवर्ती क्षेत्र जहां बघेरा, चितकबरे हिरन, सांवर, जंगली सुअर, चीता, तेंदुआ, काला भालू, चकवा चकवी आदि वन्य जीव मिलते हैं। ताल छापर उन्नीस सौ इकहत्तर, जिला चूरू। गुरु गुरु द्रोणाचार्य का आश्रम स्थल जो काले हिरणों में प्रवासी पक्षी कुरंजा की आश्रम आश्रय स्थली जहां मोचिया साइप्रस रोटंडस घास मिलती है। मोचिया साइप्रस रोटंडस घास मिलती है। वन विहार 1955 धौलपुर। रामसागर झील का निकटवर्ती क्षेत्र पक्षियों की उत्तम आश्रय स्थली। माउंट आबू सिरोही प्रमुख विशेषता जंगली मुर्गे एवं आबू एंसिस डिकल्पटेरा एंसिस डिकिलपटेरा वनस्पति पाई जाती है। सीता माता उन्नीस सौ नवासी, सीता माता उन्नीस सौ उनासी, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, उदयपुर। सीता माता उन्नीस सौ उनासी, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ व उदयपुर जिले ये क्षेत्र है इसका। उड़न गिलहरी, उड़न छिपकली एवं चौसिंगा हेतु प्रसिद्ध है। आयुर्वेद औषधि का भंडार स्थल है। जवाहर सागर उन्नीस सौ पचहत्तर, कोटा बूंदी जलीय अभ्यारण्य जिसका उद्देश्य घड़ियालों का संरक्षण एवं मगरमच्छों का प्रजनन करवाकर उनकी संख्या में वृद्धि करना है। अन्य वन्य जीव अभ्यारण्य कुंभलगढ़, राजसमंद, पाली, उदयपुर, रामगढ़, विषधारी, बूंदी, राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल, चंबल नदी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, नाहरगढ़, जयपुर, जाम्बा रामगढ़, जयपुर, सज्जनगढ़, उदयपुर, भैंसरोडगढ़, चित्तौड़गढ़, शेरगढ़, बारा, बंद बारेठा, भरतपुर, फुलवारी की नाल, उदयपुर, बस्सी, चित्तौड़गढ़, रावली, टाडगढ़, अजमेर पाली, राजसमंद, केला देवी, करौली, रामसागर, धौलपुर, सवाई मानसिंह, सवाई माधोपुर, केसरबाग धौलपुर, दर्रा कोटा झालावाड़। राज्य में जंतुआलय पाँच, जयपुर उन्नीस सौ अठारह सौ छिहत्तर। राज्य में जंतुआलय पाँच, जयपुर अठारह सौ छिहत्तर, उदयपुर अठारह सौ अठहत्तर, बीकानेर उन्नीस सौ बाईस, जोधपुर उन्नीस सौ छत्तीस एवं कोटा उन्नीस सौ चौवन में बने हुए हैं दोस्तों। राज्य में तैंतीस आखेट निषिद्ध क्षेत्र हैं। इसमें से संबंधसर, कोटसर, बीकानेर सबसे बड़ा एवं कनक सागर बूंदी सबसे छोटा आखेट निषिद्ध क्षेत्र है। राज्य के सात मृगवन अशोक विहार जयपुर, माचिया सफारी पार्क जोधपुर, चित्तौड़गढ़ मृगवन चित्तौड़गढ़, पुष्कर मृगवन पंचकुंड पुष्कर, संजय उद्यान शाहपुरा जयपुर, सज्जनगढ़ मृगवन उदयपुर एवं अमृता देवी मृगवन खेजड़ी जोधपुर। इस प्रकार दोस्तों राजस्थान के वन्य जीव संरक्षण के बारे में जान लिया है। रन रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय मरु उद्यान, केवल राष्ट्रीय उद्यान, इनके बारे में जान लिया है दोस्तों। माचिया सफारी पार्क जोधपुर, सरिस्का अभ्यारण्य सरिस्का अभ्यारण्य अलवर। ये दोस्तों audio book का चौथा पार्ट है। इसमें राजस्थान से बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र जानते हैं। इसमें नदियों में देखते हैं बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र की प्रमुख नदियां एक नज़र में। चंबल, चर्मण्वती, कामधेनु जो कि नौ सौ छियासठ किलोमीटर, राज्य में लंबाई एक सौ तिरपन किलोमीटर। इसका विवरण है दोस्तों। उद्गम जनापा पहाड़ी महू मध्य प्रदेश से, राज्य में प्रवेश भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ से, बहाव क्षेत्र चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर। यह नदी राजस्थान व मध्य प्रदेश की सीमा बनाती है दोस्तों। विशेषताएं राज्य की एकमात्र नित्यवाही नदी, राज्य की सबसे लंबी, राज्य की नदियों में सबसे बड़े अपवाह क्षेत्र वाली और राज्य को सर्वाधिक जलापूर्ति करने वाली नदी है। बांध गांधी सागर मध्य प्रदेश, राणा प्रताप सागर चित्तौड़गढ़, जवाहर सागर एवं कोटा बैराज कोटा। इसकी सहायक नदियां हैं दोस्तों पार्वती, काली सिंध, बनास, बामनी, नेवज, आलनिया, कुराल, मेज, कुनू, परवन, आहू, चाकण, शिप्रा, छोटी काली सिंध। इसका विलय दोस्तों इटावा उत्तर प्रदेश के पास यमुना नदी में होता है। दूसरी नदी है दोस्तों पार्वती, जिसका उद्गम सीहोर मध्य प्रदेश से होता है दोस्तों। राजस्थान में प्रवेश करिया हट बारह, करिया हट बारह से होता है दोस्तों। सहायक नदियां कूल, लासी, वर्नी, बैंथली, रेतड़ी, बिलास। नंबर तीन है दोस्तों काली सिंध, उद्गम स्थान बांगली गांव देवास मध्य प्रदेश से। सहायक नदियां आहू, परवन, निवाज, नीमाज, धार, विलय झालावाड़ में रायपुर के निकट प्रवेश कर राजस्थान में 145 किलोमीटर बहकर नानेरा कोटा में चंबल में मिल जाती है। बामनी उद्गम हरिपुरा की पहाड़ियाँ चित्तौड़गढ़, विलय भैंसरोडगढ़ के पास चंबल में, भैंसरोडगढ़ जलदुर्ग बामनी नदी पर स्थित है। नंबर पाँच आहू नदी दोस्तों, उद्गम स्थान सुसनेर मध्य प्रदेश, नंदपुर झालावाड़ से राजस्थान में प्रवेश, विलय गागरोन दुर्ग झालावाड़ के पास काली सिंध में। नंबर छः परवन, उद्गम मालवा पठार मध्य प्रदेश, खरीबोर झालावाड़ से राजस्थान में प्रवेश। सहायक नदी नेवज, कालीखाड़, छापी। शेरगढ़ अभ्यारण्य बारां जिले में परवन नदी के किनारे स्थित है दोस्तों। विलय पलायता बारां के निकट काली सिंध में। नंबर सात नेवज या निमाज, उद्गम जिला राजगढ़ मध्य प्रदेश, कोलूखेड़ी झालावाड़ से राजस्थान में प्रवेश, विलय मावासा झालावाड़ के पास परवन नदी में। नंबर आठ चाकण बूंदी जिले से निकलकर सवाई माधोपुर में चंबल में मिल जाती है। आलनिया कोटा में मुकुल मुकुंदवाड़ा मुकुंदवाड़ा की पहाड़ियों से निकलकर कोटा में मुकुंदवाड़ा की पहाड़ियों से निकलकर नौटाना गांव में चंबल में मिलती है। मेज मांडलगढ़ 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 भीलवाड़ा से निकल बूंदी में चंबल में मिल जाती है। कुराल ऊपर माल के पठार भीलवाड़ा से निकलकर बूंदी में चंबल में मिलती है। नंबर बारह पर है दोस्तों बनास, वन की आशा वर्णासा, 480 किलोमीटर। विवरण में दोस्तों उद्गम स्थान है इसका खमनोर की पहाड़ियाँ, राजसमंद भाव क्षेत्र, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर। बीसलपुर बांध बनास नदी पर टोंक जिले में स्थित है। त्रिवेणी संगम मांडलगढ़ भीलवाड़ा के निकट बनास, बेडच, मेनाल का संगम। सहायक नदियाँ कालीसील कालीसिल, चंद्रभागा, बेडच, कोठारी, खारी, मेनाल, बांडी, मानसी, ढाई, ढील, सोहाद्रा, मोरेल मोरेल। विलय रामेश्वर धाम सवाई माधोपुर सवाई माधोपुर के निकट चंबल में। बेड़च उद्गम उदयपुर में गोगुंदा की पहाड़ियों से आयड आयड नाम से निकलकर उदय सागर झील में मिलती है।
इस झील से निकलने के बाद यह बेडच कहलाती है। सहायक नदियाँ गंभीरी, मेनाल, ओराई, गुजरी, बागन, विलय भीलवाड़ा के बिगोद के पास बनास में। नंबर चौदह मासी, उद्गम किशनगढ़ अजमेर, विलय टोंक जिले में बनास में मिल जाती है। नंबर पंद्रह कोठारी नदी, उद्गम दिवनेर राजसमंद, मेजा बांध भीलवाड़ा में मांडलगढ़ के पास कोठारी नदी पार। मेजा बांध पर भीलवाड़ा में मांडलगढ़ के पास कोठारी नदी पर मिल जाता है ये बांध है जो। विलय भीलवाड़ा में नंदराय के पास बनास में। नंबर सोलह खारी, उद्गम बिजराल गांव की पहाड़ियाँ राजसमंद, भाव क्षेत्र राजसमंद, अजमेर, भीलवाड़ा, टोंक, विलय देवली टोंक के निकट बनास में मिल जाती है। नंबर सत्रह पर मोरेल, उद्गम चैनपुरा गांव जयपुर, सहायक नदियाँ ढूंढ ढूंढ रतन गंगा, भाव क्षेत्र जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, करौली, विलय हाडौती गांव करौली में बनास में। नंबर अठारह पार्वती द्वितीय, उद्गम बदरिया गांव धौलपुर, सहायक नदियाँ शेरनी, मेंढका बांध अंगाई, विलय उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में। गंभीर गंभीरी जो उन्नीसवें नंबर पर है दोस्तों, गंभीरी या गंभीर, उद्गम करौली में श्री महावीर जी के निकट नादौती की पहाड़ियों से निकलकर उत्तर प्रदेश में यमुना में मिल जाती है। सहायक नदियाँ पांचना, शेखसा, खेर बांध। पांचना बांध राजस्थान में मिट्टी का बना हुआ सबसे बड़ा बांध है, पांचना बांध। बीस नंबर पर है दोस्तों बाणगंगा, उद्गम बैराठ की पहाड़ियाँ जयपुर, सहायक नदियाँ गुमटी नाला, सुरा, पलोसन, पैलोसन पलोसन भाव क्षेत्र जयपुर, दौसा, भरतपुर, बांध जम्बा रामगढ़ बांध जयपुर, विलय फतेहाबाद उत्तर प्रदेश यमुना नदी में। नंबर इक्कीस पर है दोस्तों गंभीरी, उद्गम जावत गांव मध्य प्रदेश, विलय चित्तौड़गढ़ के पास बेडज नदी में। इस प्रकार दोस्तों अभी आपने जाना इतनी सारी नदियों के बारे में। आप जानते हैं राजस्थान की झीलों के बारे में। राजस्थान में कौन कौन सी झील हैं, किस प्रकार की हैं, खारे पानी और मीठे पानी की झीलें। चलिए पहले जानते हैं खारे पानी की झीलों के बारे में। खारे पानी की झीलों में नंबर एक सांवर झील, स्थिति इसकी दोस्तों जयपुर नागौर। विशेष विवरण है इसका, राजस्थान में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। देश के कुल नमक उत्पादन का लगभग आठ प्रतिशत नमक उत्पादन यहीं से होता है। हिंदुस्तान नमक कंपनी का सांवर साल्ट वर्क्स कारखाना कार्यरत है। इसमें मंथा, रूपनगढ़, खारी एवं खंडेला नदियां मिलती हैं। नंबर दो डीडवाना झील जो कि नागौर में है दोस्तों। राज्य सरकार का सोडियम सल्फेट बनाने का कारखाना यहाँ पर स्थित है। सल्फेट की मात्रा अधिक होने से प्राय खाने के अयोग्य इस झील के नमक का उपयोग रंगाई छपाई उद्योग में किया जाता है।
नंबर तीन, पचपदरा झील, बाड़मेर। सोडियम क्लोराइड की मात्रा अट्ठानवे परसेंट होने से यह खाने के लिए सर्वोत्तम नमक है दोस्तों। खारवाल जाति के लोगों द्वारा मोरली नामक झाड़ी से नमक के स्फटिक बनाए जाते हैं। नंबर चार पर लूण करनसर झील, बीकानेर। उत्तरी राजस्थान की एकमात्र खारे पानी की झील है दोस्तों। खारे पानी की अन्य झीलें कावेद जैसलमेर में है, डेगाना एवं कुचामन नागौर, कोछार सीकर, कोछोर सीकर, रेवासा सीकर, फलौदी जोधपुर, पोखरण जैसलमेर में है। सांवर, डीडवाना, पचपदरा में छोटी छोटी नमक उत्पादक निजी संस्थाएं हैं जिसे स्थानीय भाषा में देवल कहते हैं। राजस्थान में नमक की सबसे बड़ी मंडी नावा नागौर में है दोस्तों, नावा। मीठे पानी की झीलों के बारे में जानते हैं चलिए दोस्तों अब। नंबर एक, जयसमंद झील, ढेबर झील, उदयपुर जिला है इसका दोस्तों। विशेष विवरण में मीठे पानी की विश्व के दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। इसका निर्माण मेवाड़ के महाराणा जयसिंह द्वारा अठारह सौ सत्तासी ईस्वी से सोलह सौ सोलह सौ सत्तासी ईस्वी से सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में गोमती नदी पर बांध बनाकर करवाया गया था। इसमें सात टापू हैं जिसमें बाबा का भागड़ा एवं प्यारी दो सबसे बड़े टापू हैं। बाबा का भागड़ा टापू पर आइलैंड रिजॉर्ट होटल बना हुआ है। नंबर दो, राजसमंद झील, राजसमुद्र, राजसमंद जिला है दोस्तों इसका। मीठे पानी की झील के विवरण में राजसमंद के बारे में बताते हैं। महाराणा राज सिंह द्वारा निर्मित इस झील का उत्तरी भाग नौ चौकी की पाल कहलाता है, जहां 25 विशाल शिलाओं पर लिखित शिलालेख राज प्रशस्ति में मेवाड़ राज्य का इतिहास वर्णित है। नंबर तीन, पिछोला झील, उदयपुर। राणा लाखा के शासनकाल में एक बंजारे द्वारा निर्मित इस झील की मरम्मत उदय सिंह ने करवाई। इस झील के मध्य जगनिवास एवं जग मंदिर महल स्थित है। इसके किनारे नटनी का चबूतरा है। नंबर चार, फतेह सागर झील, उदयपुर जिले में है दोस्तों। महाराणा जयसिंह द्वारा निर्मित इस झील का जीर्णोद्धार महाराणा फतेह सिंह ने करवाया। इसकी नींव ड्यूक ऑफ कनाट द्वारा रखी गई। ड्यूक ऑफ कनाट द्वारा रखी गई। झील के एक टापू पर नेहरू पार्क व सौर वैधशाला स्थित है। सौर वैधशाला स्थित है। नंबर पाँच, पुष्कर झील, पुष्कर सरोवर, अजमेर। भारत की सबसे पवित्र मानी जाने वाली इस झील के किनारे ब्रह्मा मंदिर, सर सावित्री मंदिर, रंगनाथ जी का मंदिर, बराहा मंदिर, वैराहा वैराह मंदिर, आत्मेश्वर महादेव मंदिर एवं गायत्री मंदिर स्थित है। कनाडा के सहयोग से झील को गहरा करने एवं साफ रखने की योजना चलाई जा रही है। कार्तिक शुक्ला एकादशी से पूर्णिमा तक मेला भरता है यहाँ पर।
नंबर छः, नक्की झील, नक्की तालाब, जिला सिरोही। राजस्थान में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित स्थित झील जो भूगोल वेत्ताओं के अनुसार क्रेटर झील है। झील के किनारे रघुनाथ जी का मंदिर, Toad rock Toad rock, Nun rock Nun rock, parrot rock parrot rock, Ram Jharokha गुफा, हाथी गुफा व चंपा गुफा स्थित है। नंबर सात, आना सागर झील अजमेर, जिला अजमेर, पृथ्वीराज चौहान के पितामह आना जी द्वारा निर्मित इस झील के किनारे बारादरी का निर्माण, बरा, बारादरी बारादरी का निर्माण शाहजहाँ द्वारा व दौलत बाग का निर्माण सुभाष उद्यान जहांगीर द्वारा करवाया गया। नंबर आठ पर फोय सागर, जिला अजमेर, अकाल राहत कार्य के दौरान अंग्रेज इंजीनियर श्री फॉय द्वारा निर्मित। नंबर नाइन, सीलीसेट झील अलवर, इसके किनारे 1845 ईस्वी में अलवर के राजा विनय सिंह द्वारा निर्मित शिकारगाह व एक महल स्थित है। नंबर दस, कोलायत झील बीकानेर, कपिल मुनि की तपोस्थली दीपदान हेतु प्रसिद्ध है कोलायत झील। दोस्तों, मीठे पानी की अन्य महत्वपूर्ण झीलें एवं तालाब नवलखा व नवल सागर झील बूंदी, गैब सागर डूंगरपुर, बालसमंद झील जोधपुर, कायलाना जोधपुर, उदय सागर झील उदयपुर, गढ़सीसर तालाब जैसलमेर, पन्ना पन्ना लाल शाह का तालाब झुंझुनू। इस प्रकार दोस्तों मीठे व खारे पानी की झीलें आप पढ़ चुके हैं राजस्थान की। अब वन संपदा के बारे में जानते हैं। राजस्थान में वन संपदा, राजस्थान में वन संरक्षण की पहली योजना जोधपुर नरेश ने 1910 में बनाई। इसके तहत मारवाड़ शिकार नियम 1921 बना। कोटा में 1924 में एवं जयपुर में 1931 में शिकार कानून बने। 1935 में अलवर रियासत ने वह अधिनियम बनाया। 1935 में अलवर रियासत ने वन अधिनियम बनाया। बांसवाड़ा, बारां, चित्तौड़गढ़ एवं प्रतापगढ़ जिलों में धोकड़ा एवं महुआ के साथ सागवान के वन मिलते हैं। चित्तौड़गढ़, उदयपुर एवं राजसमंद जिलों में चंदन के बाल वृक्ष लट्ठे मिलते हैं। हल्दी घाटी, खमनौर के वनों को चंदन के वन कहते हैं। प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले चार जिले प्रतापगढ़ छियालीस दशमलव सात छः परसेंट, नंबर दो करौली बत्तीस दशमलव सात सात परसेंट, नंबर तीन बारह बत्तीस दशमलव जीरो तीन परसेंट, नंबर चार सिरोही इकतीस दशमलव नौ वन प्रतिशत। प्रतिशत के रूप में सबसे कम वन क्षेत्र वाले चार जिले, नंबर एक चूरू जीरो दशमलव चार चार प्रतिशत, नंबर दो जोधपुर एक दशमलव जीरो सात प्रतिशत, नंबर तीन नागौर एक दशमलव तीन सात प्रतिशत, नंबर चार जैसलमेर एक दशमलव पाँच एक प्रतिशत। राज्य की प्रमुख घासें सेवन लीलौन सेवन लीलौन एवं धामन जैसलमेर बाड़मेर, सुंगणी जैसलमेर सुंगैनी सुंगणी जैसलमेर, खस खैस खस सवाई माधोपुर भरतपुर टोंक, सतावरी नाहरकोटा। वन प्रशिक्षण केंद्र नंबर एक मरु वन प्रशिक्षण केंद्र जोधपुर, नंबर दो वानिकी प्रशिक्षण केंद्र जयपुर, नंबर तीन राजस्थान वन प्रशिक्षण केंद्र अलवर। वन अनुसंधान केंद्र विश्व वानिकी वृक्ष उद्यान Jhalana Jaipur, grass farm nursery Jaipur, one अनुसंधान फार्म गोविंदपुरा जयपुर। नंबर चार वन अनुसंधान फार्म बांकी उदयपुर। वन अनुसंधान केंद्र थे ये। राजस्थान के राज्य प्रतीक राज्य पक्षी गोडावन उन्नीस सौ बयासी में घोषित किया गया था। राज्य वृक्ष खेजड़ी उन्नीस सौ तिरासी में घोषित। राज्य पुष्प रोहिड़े का फूल रोहिड़े का फूल उन्नीस सौ तिरासी में घोषित। राज्य वन्य पशु चिंकारा हिरन उन्नीस सौ तिरासी में घोषित। राज्य पालतू पशु ऊंट 2014 में घोषित। राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावन राष्ट्रीय मरुद्यान जैसलमेर बाड़मेर सौंखलिया अजमेर एवं सोरसन बारह में मिलता है। इसका वैज्ञानिक नाम क्रायोटिस नाइग्रिसेप्स क्रायोटिस नाइग्रियोसेप्स है। सन 1949 टू 50 उन्नीस सौ उनचास पचास में राज्य सरकार द्वारा वन विभाग की स्थापना की गई थी। उस समय राज्य के तेरह प्रतिशत भाग पर वन थे। उन्नीस सौ बावन में घोषित राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश में तैंतीस प्रतिशत एक बटे तीन भूभाग पर वनों की आवश्यकता पर जोर दिया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में वन अधिनियम पारित कर राजस्थान सरकार ने वन संरक्षण हेतु प्रयास तेज किए। दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी में नवीन संशोधित वन नीति का उद्देश्य वनों की सुरक्षा, संरक्षण व विकास रखा गया। राष्ट्र के भौगोलिक क्षेत्र के सापेक्ष वन zero point zero nine nine प्रतिशत। देश के कुल वन क्षेत्र में से राजस्थान पाए जाने वाले वन क्षेत्र चार पॉइंट पाँच सात प्रतिशत है। राज्य में प्रति व्यक्ति वन क्षेत्र zero point zero five hectare पर व्यक्ति है दोस्तों। राजस्थान वन अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन के तहत वनों का वर्गीकरण नंबर एक आरक्षित वन रिजर्व्ड वन प्रतिशत सैंतीस दशमलव छः तीन प्रतिशत। नंबर दो रक्षित वन प्रोटेक्टेड प्रतिशत छप्पन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत। नंबर तीन अवर्गीकृत वन अनक्लासिफाइड प्रतिशत छः पॉइंट दो नौ प्रतिशत।
राज्य में वनों का प्रकार, वन का प्रकार नंबर एक शुष्क सागवान वन। वन क्षेत्रफल बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, दक्षिणी उदयपुर, आबू पर्वत के कुछ भाग बारह। कुल वन क्षेत्र का प्रतिशत छः पॉइंट आठ सात। नंबर दो अर्ध शुष्क उष्ण कटिबंधीय धौंक वन। वन क्षेत्र सीकर, झुंझुनू, जालौर, जोधपुर के पूर्ववर्ती भाग, टोंक, सवाई माधोपुर, जयपुर, अरावली के पश्चिमी वर्ती शुष्क भाग। कुल वन क्षेत्र का प्रतिशत अट्ठावन पॉइंट एक दो। नंबर तीन उष्ण कटिबंधीय शुष्क पतझड़ मिश्रित वन। उष्ण कटिबंधीय शुष्क पतझड़ी मिश्रित वन तीन नंबर पर। क्षेत्र उदयपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, सवाई माधोपुर, बूंदी, दक्षिणी व दक्षिणी पूर्व अरावली के मध्य ऊंचाई वाले ढालों में प्रतिशत अट्ठाईस दशमलव चार जीरो। अर्ध उष्ण कटिबंधीय या मरुस्थलीय कांटेदार वन जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर, नागौर, चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़ क्षेत्र में है। प्रतिशत छः दशमलव दो तीन प्रतिशत। नंबर पाँच पर उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन आबू पर्वत क्षेत्र जीरो पॉइंट तीन आठ प्रतिशत। राज्य के अधिकांश वन दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बारां और कोटा राज्य में अधिकतम वन क्षेत्र वाले जिले हैं, जिनमें राज्य का पैंतीस प्रतिशत वन क्षेत्र स्थित है। चूरू, हनुमानगढ़, नागौर एवं जोधपुर न्यूनतम वन क्षेत्र वाले जिले हैं, जिनमें राज्य का मात्र दो पॉइंट चार प्रतिशत वन क्षेत्र है। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन मंडल जोधपुर तथा सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला मंडल उदयपुर है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं राजस्थान कृषि खाद्यान्न फसलें। मौसम के आधार पर फसलों के प्रकार। नंबर एक, खरीफ फसलें। बुआई होती है दोस्तों इनकी जून जुलाई में, कटाई सितंबर अक्टूबर। क्षेत्रफल कुल कृषि क्षेत्र का साठ से पैंसठ प्रतिशत भूभाग पर खरीफ फसलें बोई जाती हैं। सर्वाधिक कृषि क्षेत्र वाला, सर्वाधिक कृषि क्षेत्रफल वाली फसल बाजरा है दोस्तों। प्रमुख खरीफ फसलें चावल, ज्वार, मक्का, बाजरा, अरहर, उड़द, मूंग, चंवला, मोठ, मूंगफली, अरंडी, तिल, सोयाबीन, कपास, गन्ना, ग्वार। नंबर दो, रबी फसलें दोस्तों, बुआई अक्टूबर नवंबर से, कटाई मार्च अप्रैल। क्षेत्रफल सत्तर से पचहत्तर लाख हेक्टेयर पर रबी फसलें बोई जाती हैं। सर्वाधिक कृषि क्षेत्रफल वाली फसल गेहूं। सर्वाधिक कृषि क्षेत्रफल वाली फसल गेहूं है दोस्तों। प्रमुख रबी फसलें गेहूं, जौ, चना, मसूर, मटर, सरसों, अलसी, तारामीरा, सूरजमुखी, धनिया, जीरा, मिर्च। नंबर तीन, जायद फसलें दोस्तों, बुआई मार्च अप्रैल से, कटाई जून में।
प्रमुख फ़सलें में तरबूज, खरबूज, ककड़ी एवं सब्ज़ियाँ। फ़सलों का प्रकार दोस्तों, अनाज, प्रमुख फ़सलें, बाजरा, गेहूँ, मक्का, जौ, ज्वार, चावल, रागी, दलहन, चना, मूंग, मोट, उड़द, मसूर, सोयाबीन, मटर, चावल, अरहर, तिलहन, राई व सरसों, तिल, मूंगफली, अरंडी, सोयाबीन, अलसी, तारामीरा, सूरजमुखी, मसाला, धनिया, जीरा, मेथी, सौंफ, मिर्ची, हल्दी, अदरक, औषधीय, इसबगोल इसबगोल, अश्वगंधा, सफ़ेद मूसली, रेशेदार कपास, सन, अन्य ग्वार, गन्ना, मेहंदी, तम्बाकू, अफीम, गुलाब, इस प्रकार ये फ़सलें हैं दोस्तों। राजस्थान की प्रमुख खाद्यान्न फ़सलें एक नज़र में देखते हैं। फ़सल मक्का, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला उदयपुर, सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला उदयपुर। अन्य प्रमुख उत्पादक जिले भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, राजसमंद, झालावाड़, प्रतापगढ़, डूंगरपुर। विशेष विवरण में दोस्तों, देश के कुल मक्का उत्पादन का आठ से नौ प्रतिशत राजस्थान से होता है। माही, कंचन माही, धमल एवं सबिता मक्का की मुख्य किस्में हैं। राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में प्रथम एवं उत्पादन की दृष्टि से तृतीय स्थान सर्वाधिक उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है दोस्तों। फ़सल देखते हैं, बाजरा सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला बाड़मेर, सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला जयपुर। अन्य प्रमुख उत्पादक जिलों में जयपुर, जोधपुर, नागौर, सीकर, जालौर, बाड़मेर, चूरू, करौली, भरतपुर, दौसा। देश के उत्पादन का लगभग एक बटे तीन राजस्थान से प्रदेश का देश में प्रथम स्थान उत्पादन व क्षेत्रफल दोनों में। राज्य के सर्वाधिक क्षेत्र कृषि क्षेत्र, राज्य के सर्वाधिक कृषि क्षेत्र लगभग एक बटे चार भाग में केवल बाजरा बोया जाता है। अब फ़सल ज्वार के बारे में जानते हैं दोस्तों। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला अजमेर, सर्वाधिक उत्पादन भी अजमेर में होता है दोस्तों। और इसके अलावा पाली, टोंक, भरतपुर, अलवर, जयपुर, नागौर में भी इसका उत्पादन किया जाता है। देश में क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का तीसरा, उत्पादन की दृष्टि से छठा स्थान, सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र में होता है दोस्तों ज्वार का। चावल सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला बांसवाड़ा, सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला हनुमानगढ़। अन्य प्रमुख उत्पादक जिले दोस्ते बूंदी, कोटा, गंगानगर, डूंगरपुर, बारा। भारत चीन के बाद दुनिया का सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश है दोस्तों। सर्वाधिक चावल उत्पादन पश्चिमी बंगाल एवं उत्तर प्रदेश राज्यों में होता है। राज्य का तेईसवां स्थान है। गेहूँ, फ़सल गेहूँ में दोस्तों सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है गंगानगर, सर्वाधिक उत्पादन वाला गंगानगर। दोस्तों गंगानगर में सर्वाधिक उत्पादन में क्षेत्रफल दोनों तरह से नंबर वन है। अलवर, भरतपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, जयपुर, बारां इन जिलों में भी इसका उत्पादन किया जाता है। देश के कुल गेहूँ का उत्पादन लगभग आठ नौ प्रतिशत राजस्थान में होता है। उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का प्रथम, पंजाब का द्वितीय व राज्य अथवा राजस्थान पांचवा स्थान का है। गेहूं राज्य में सर्वाधिक मात्रा में उत्पादित होने वाली फसल है। राजस्थान में सर्वाधिक मात्रा में उत्पादित होने वाली फसल। फसल जौ सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला जयपुर, सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला जयपुर। अन्य प्रमुख जिलों में हनुमानगढ़, गंगानगर, अलवर, सीकर, भीलवाड़ा, झुंझुनू, अजमेर। बोए गए क्षेत्र एवं उत्पादन दोनों ही दृष्टि से उत्तर प्रदेश के बाद राजस्थान का दूसरा स्थान है। राज्य में देश के कुल स्थान उत्पादन का लगभग उनतीस प्रतिशत जौ उत्पादित होता है। राज्य में देश के कुल उत्पादन का लगभग उनतीस प्रतिशत जौ उत्पादित होता है। कुल खाद्यान्न फसलें और होती हैं दोस्तों बाड़मेर में। सर्वाधिक क्षेत्रफल बाड़मेर में और कुल खाद्यान्न फसलें होती हैं जिनमें, और सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला है दोस्तों अलवर, भरतपुर, सीकर, जयपुर, हनुमानगढ़, गंगानगर, बूंदी, भीलवाड़ा। देश में कुल अनाज क्षेत्रफल में प्रथम, देश में कुल अनाज क्षेत्रफल में प्रथम उत्तर प्रदेश, द्वितीय महाराष्ट्र एवं तृतीय राजस्थान का स्थान आता है दोस्तों। अनाज उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का सातवां स्थान, सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है दोस्तों। धन्यवाद।